जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel shiva online classes में। दोस्तों इस समय हम हैं इंडियन एयरफोर्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों इंडियन एयरफोर्स में निकली एयरमैन की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी के लिए बता देता हूं कि आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मतलब ये जो भर्ती है दोस्तों ऑल इंडिया भर्ती है और इस भर्ती में आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं और अगर आप यहाँ की जो Education Qualification है, मतलब जो क्राइटेरिया है, क्यूआर है, अगर आप उसको फुलफिल करते हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों हम आपको लेके चलते हैं इंडियन एयरफोर्स की रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यह है दोस्तों रिक्रूटमेंट वेबसाइट, जिसके लिए हम बोलते हैं केंद्रीय वायु सैनिक चयन बोर्ड। यहाँ से दोस्तों आप देख सकते हैं advertisement for selection test for airman recruitment for unmarried male citizen of India and Nepal, ठीक है, जनवरी 2022। तो दोस्तों यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट निकल चुका है और इसको मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो दोस्तों ये है वो एडवर्टाइजमेंट जिसमें इंडियन एयरफोर्स ने जनवरी 2022 के लिए जो भर्ती निकाली है एयरमैन की। तो इस वीडियो में दोस्तों हम आपके लिए पूरी की पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो भर्ती है वो ऑल इंडिया के लिए है। आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है unmarried male candidates of India और एंड नेपाल, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं कि जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं यहाँ पे, यहाँ पर देखिए जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर आपके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो 22 जनवरी 2021 से 7 फरवरी 2021 के बीच में स्टार्ट हो चुके हैं। तो 7 फरवरी तक आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और आपके जो ऑनलाइन एग्जाम की दोस्तों जो डेट होगी वो डेट है आपकी 18 अप्रैल से 22 अप्रैल 2021, ठीक है। तो आपका जो ऑनलाइन एग्जाम होगा वो 18 अप्रैल 2021 से 22 अप्रैल 2021 के बीच में होगा। तो अब हम आपके लिए दोस्तों बता दें कि इस भर्ती में आपको अप्लाई करने के लिए Education Qualification और आपकी हाइट, वेट, चेस्ट जो भी दोस्तों संबंधित जानकारी है वो हम आपको यहाँ पर बता देना चाहते हैं। तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं ये जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 10 बजे से 22 जनवरी से स्टार्ट हो चुके हैं और 1700 आवर्स यानी कि शाम को 5 बजे 7 फरवरी तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम आपके लिए बता देते हैं यहाँ पे कि आपको इस भर्ती में जो Education Qualification की ज़रूरत है, आपको इसमें अप्लाई करने के लिए क्या-क्या Education Qualification की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर दोस्तों देखिए Education Qualification, ठीक है। तो जो Education Qualification ग्रेड सॉरी दोस्तों ग्रुप एक्स के लिए है, तो ग्रुप एक्स में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पर आपको मैं एक बात बताना भूल गया कि ये जो भर्ती है वो ग्रुप एक्स और वाई दोनों के लिए ही है। तो ग्रुप एक्स में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास में इंटरमीडिएट आप पास होना चाहेंगे विद mathematics, physics and English, ये तीन सब्जेक्ट आपके पास में होना जरूरी है। मैथमेटिक्स, फिजिक्स और इंग्लिश अगर आपके पास में इंटरमीडिएट में हैं और आपके दोस्तों 50% मार्क्स हैं तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। सेम दोस्तों ग्रुप बाई के लिए है आपका, ग्रुप बाई के लिए भी आपका इंटरमीडिएट आपको पास होना जरूरी है। एनी स्ट्रीम, मतलब आपके पास में सब सब्जेक्ट कोई भी हो, चाहे आप आर्ट साइड से हो, कॉमर्स से हो या फिर साइंस से हो, आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन शर्त ये होगी कि आपके किसी भी सब्जेक्ट में 50% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसी तरह से दोस्तों group Y medical assistant trades के लिए है ये। तो अगर आप मेडिकल असिस्टेंट ट्रेड में भर्ती होना चाहते हैं इंडियन एयरफोर्स में, जो कि ग्रुप बाई के अंतर्गत आता है, तो आपको इंटरमीडिएट क्लास पास होना चाहिए और आपके पास में दोस्तों physics, chemistry, biology and English, ये चार सब्जेक्ट होना अनिवार्य है। इंग्लिश में आपके 50% मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये तो होगी दोस्तों तीनों ट्रेड्स के लिए और दोनों ग्रुप के लिए आपकी जो Education Qualification होगी वो। अब मैं आपके लिए दोस्तों बता दूं कि आपकी इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए डेट ऑफ बर्थ ब्लॉक क्या है। तो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों आपकी 16 जनवरी 2001 से लेकर 29 दिसंबर 2004। मतलब अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 16 जनवरी 2001 से 29 दिसंबर 2004 के बीच में है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। In case a candidate clear all the stage of selection procedure then the upper age limit as on date of enrolment is 21 साल। मतलब अगर आप पूरे के पूरे टेस्ट पास कर लेते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है वो 21 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 21 साल के अंदर ही आप होना चाहेंगे, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपके लिए यहाँ पर Education Qualification और आपकी डेट ऑफ बर्थ बता दी। अब मैं आपके लिए बता देता हूँ दोस्तों कि आपके लिए यहाँ पर दोस्तों जो आपकी हाइट और मतलब फिजिकल होगा आपका वो, ठीक है। लेकिन उसके बाद में मैं आपके लिए बताऊंगा दोस्तों कि आपके लिए इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपके लिए बता दूं कि आपका इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए हाइट की क्या ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों जो आपकी हाइट है एयरफोर्स पुलिस और ऑटो टेक ट्रेड के लिए छोड़कर ग्रुप सभी ग्रुप के लिए वो है आपकी एक सौ बावन सेंटीमीटर। अगर आपकी एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। वेट आपका दोस्तों 50 के जी है और चेस्ट आपका 77 के जी, ठीक है, सॉरी 77 सेंटीमीटर। यह आपका दोस्तों फिजिकल से संबंधित हो गया। और उसके बाद में यहाँ पर कुछ और भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, तो ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं दोस्तों इसको भी आप पढ़ सकते हैं। इस नोटिफिकेशन को हमारे Telegram channel shiva online classes से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो एग्जाम की डेट है वो 18 अप्रैल 2021 से 22 अप्रैल 2021 है और 22 जनवरी से 7 फरवरी तक आप इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हम आपको लेके चलते हैं, आपको हम बताएंगे कि इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होने वाली है, ठीक है।
तो चलिए दोस्तों, हम आपको यहाँ पर ऊपर लेके चलते हैं, जहाँ पर अप्लाई करते समय आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी वो बताया गया है। आप चार नंबर कॉलम देख सकते हैं, following documents are to be upload as applicable to respective candidates, ठीक है। सबसे पहले आपके लिए क्लास टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी, उसके बाद में क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी, passport size photo, recent photographs आपको अपलोड करने होंगे जिनका साइज दस के बी से पचास के बी के बीच होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में candidates left hand thumb impression, आपका जो लेफ्ट हैंड का थंब है, अंगूठा है, उसका उसकी इमेज आपको अपलोड करनी पड़ेगी। सिग्नेचर आपके दस से पचास के बी के बीच में होने चाहिए, आपके खुद के सिग्नेचर होने चाहिए दोस्तों, इसमें अप्लाई करने के लिए अपलोड करने होंगे। और अगर आपकी एज अट्ठारह साल से कम है तो आपको पेरेंट्स के जो सिग्नेचर हैं वो भी आपको अपलोड करने होंगे, ठीक है। उसके बाद में the marksheet indicating marks in English subject in diploma if applicable on the basis last three years. आपके लिए डेट ऑफ इंग्लिश में आपको जो मार्क्स हैं उसके लिए इंडिकेट करते हुए आपको मार्कशीट अपलोड करनी होगी। और बाकी आपकी ईमेल आईडी है और आधार कार्ड है, पैन कार्ड वगैरह, इस टाइप के आपके कुछ नॉर्मल जो हैं वो आपको करने होंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये थी भर्ती। ये भर्ती दोस्तों ऑल इंडिया के लिए है। आपको मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, अगर आप as a airman Indian army में भर्ती होना चाहते हैं तो ये जो वैकेंसी है वो ऑल इंडिया के लिए निकली हुई दोस्तों, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है तो आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। और अगर आपको दोस्तों अभी भी कुछ सके सवाल है तो आप कमेंट करके मुझसे ज़रूर पूछ लें, मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट मैं आपकी जो भी समस्या होगी उसका सोल्यूशन निकाल कर दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करना और हमारे YouTube channel shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।